हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। मेरा नाम अनिमा तिवारी है। I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। हमने Everstudy Classes पे Indian Logic की सीरीज शुरू की हुई है, जिसमें कि हम चार लेक्चर कर चुके हैं और ये फिफ्थ लेक्चर है जो कि आज का लास्ट टॉपिक है और लास्ट लेक्चर है। इसके बाद जो एक और सीरीज आएगी वो Previous year MCQs की होगी, वो कर लेंगे तो आपका ये टॉपिक जो है पूरा कवर हो जाएगा। ठीक है, प्रीवियसली हमने क्या किया है, चार लेक्चर्स में इंडियन फिलोसॉफिकल स्कूल के बारे में पढ़ा है, जो कि इसमें कि हमने बात की हेटेरोडॉक्स ऑर्थोडॉक्स स्कूल की। फिर हमने नए एपिस्टेमोलॉजी के बारे में पढ़ा है, जो कि मीन्स ऑफ नॉलेज है, सिक्स मीन्स ऑफ नॉलेज के बारे में पढ़ा है। इसमें प्रमाणा, अनुमाना, उपनमा, वर्बल टेस्टिमनी, अनुपलब्धि और अर्थपट्टी के बारे में पढ़ा है। आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो लास्ट टॉपिक होगा और ये UGC NET का फेवरेट टॉपिक, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो आपको इस टॉपिक में समझने की जरूरत नहीं है, जो मैं एग्जाम्पल जो, जो मैं बोलूंगी आपको लर्न करना है वो माइंड में रखना है और नोटिंग करने के लिए पेन कॉपी ले लेना। ठीक है, वहीं से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ कर आ जाते हैं और आपको सिर्फ टिक करना होता है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। सो स्टूडेंट्स, जो भी हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं उसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। बेसिक टर्म पढ़ेंगे, माइनर, मेजर और मिडिल टर्म क्या होती है। ठीक है, फिर हम Vyapti पढ़ेंगे कि Vyapti क्या होती है। फिर हम बात करेंगे Hetu और मिडिल टर्म जो होती है ये वाली, इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, और Hetvabhasa एंड फॉल्सी ऑफ इन्फ्रेंस के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। सो स्टूडेंट, स्लाइड में बात करेंगे माइनर, मेजर, मिडिल टर्म्स की, जो कि आपको मैं दो तरीके से समझाने की कोशिश करूंगी, एक, एक प्रीमाइसिस की हेल्प से और एक ये स्टेटमेंट की हेल्प से। बट जो आज हम टॉपिक करेंगे Vyapti और Hetvabhasa, वो इसके ऊपर डिपेंडेंट होगा। ठीक है, याद रखिएगा। बट मैं आपको दोनों चीजें समझा दूंगी क्योंकि आपको एक ही बार में समझ आ जाएगा कि मेजर, माइनर और मिडिल टर्म होता क्या है। ठीक है, सबसे पहला आता है जो भी आपको ऐसे गिवन है ना, इसको कहते हैं प्रीमाइसिस। ये प्रीमाइसिस वन है, प्रीमाइसिस टू, इसको स्टेटमेंट भी कहते हैं प्रीमाइसिस को। ठीक है, ये कंक्लूजन है। कंक्लूजन कैसे पता लगता है, यहाँ पे इस ऑल के आगे देयरफॉर आ जाएगा तो आपको पता लग जाएगा कंक्लूजन। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं माइनर टर्म की। अब जो माइनर टर्म है ना, उसे हम क्या कहते हैं, पक्षा। याद रख लीजिए, माइनर टर्म को पक्षा कहते हैं। ठीक है, दूसरा मेजर टर्म को हम साध्या कहते हैं, याद रख लीजिए साध्या कहते हैं। मिडल टर्म को हम कहते हैं, ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, Hetu और लिंगा। अगर आप कोई पूछ ले कि Hetu और लिंगा किसको कहते हैं, मिडिल टर्म को कहते हैं। और भी नाम है क्या क्या, रीजन, प्रोबन, ठीक है, मार्क, साइन और साधना। अगर ये सारे नाम में से कोई एक नाम भी अगर क्वेश्चन में पूछ लिया जाए तो वो Hetu और मिडिल टर्म उसे कहते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं इससे रिलेशन में इस चीज की। अब पहला प्रीमाइसिस, दूसरा प्रीमाइसिस, स्टेटमेंट कहते हैं इसे दिया है और यहाँ कंक्लूजन दिया। कंक्लूजन मैंने क्या बताया कि ऑल के आगे देयरफॉर हो जाएगा तो कंक्लूजन समझ आ जाएगा। ठीक है, तो माइनर टर्म को मैंने क्या बोला, पक्षा कहते हैं, जो कि यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट ऑफ द कंक्लूजन। अब कंक्लूजन क्या है, ये है। तो हमेशा याद रखिएगा जो सब्जेक्ट होता है ना वो हमेशा आगे वाला होता है, ये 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 सब्जेक्ट्स हैं, और ये जो पीछे वाले होते हैं ना, ये ये और ये ये प्रेडिकेट होते हैं। ठीक है, तो जो कंक्लूजन का सब्जेक्ट है उसे हम कहते हैं माइनर टर्म। यहाँ पे क्या है, डॉग। डॉग क्या है, माइनर टर्म है, जो कि सब्जेक्ट है कंक्लूजन का। ठीक है, अब मेजर टर्म क्या होती है, प्रेडिकेट ऑफ द कंक्लूजन। जो सेकंड मैंने आपको बताया ये सब प्रेडिकेट है। कंक्लूजन का है ये।
तो आपके पास जो लॉयल होगा वो आपके पास मेजर टर्म है, ठीक है, predicate of the conclusion. Next है मिडिल टर्म। अब जो ये मिडिल टर्म है वो क्या होता है, जो भी आपका स्टेटमेंट है, जो ये दोनों प्रीमाइसेस है ना, ये दोनों प्रीमाइसेस, कौन सी वाली प्रीमाइसेस, ये दोनों जो प्रीमाइसेस है इसमें जो कि कॉमन आ रहा होगा, कौन सा, एनिमल्स और एनिमल्स, ये आपके मिडिल टर्म्स हैं, ठीक है। I hope सबको समझ आ गया होगा माइनर मेजर मिडिल टर्म क्या होते हैं। अब हम बात करते हैं इस स्टेटमेंट के बेसिस पे, ठीक है। अब ये स्टेटमेंट ही उठाती है UGC NET और यही दे देती है क्वेश्चन में, और इसी के बेसिस पे आपको बताना होता है माइनर मेजर और मिडिल टर्म। एक तो मैंने समझा दिया सब्जेक्ट प्रेडिकेट क्या होता है, है ना, इस बेसिस पे आपको माइनर मेजर मिडिल टर्म समझाया। अब मैं समझाऊँगी इस स्टेटमेंट के बेसिस पे, ठीक है। सो ये स्टेटमेंट है, एक फॉर एग्जाम्पल एक बंदा जा रहा था, ठीक है, एक ए पर्सन जा रहा था, उसने देखा हिल पे जा रहा था, माउंटेन पे जा रहा था, उसने देखा वहाँ पे स्मोक निकल रहा है। अब उसने देखा स्मोक निकल रहा है, ठीक है, तो अब वो बोल रहा है जब स्मोक वहाँ से निकल रहा है तो उसका मतलब फायर होगा, वहाँ पे आग लगी होगी ना। तो ये स्टेटमेंट को अज्यूम करके हम सॉल्व करेंगे। तो अब जो माइनर टर्म होगा उसमें क्या होगा, माइनर टर्म होगा वो हिल होती है, ठीक है। जो माइनर टर्म यहाँ पे क्या है, हिल है, क्योंकि वो माउंटेन पे गया, हिल पे गया पहला, तो जब वो माउंटेन हिल पे गया तो उसको माइनर टर्म समझ लेना, ठीक है। उसके बाद उसने क्या देखा, स्मोक देखा। अब उस पे हिल पे जाने के बाद उसमें क्या देखा, अरे देखो स्मोक निकल रहा है, तो उससे हम कहते हैं मिडल टर्म। हमेशा याद रखना, हिल और माउंटेन को माइनर टर्म कहते हैं, स्मोक को मिडिल टर्म कहते हैं। और जब उसके बाद उसने देखा कि अगर स्मोक है तो उसने अजम्पशन लगाया कि पक्का पक्का वहाँ पे आग लगी है, तो उससे हम कहते हैं major term. I hope so आपको इस स्लाइड में समझ आ गया होगा। दो तरीके से समझाया मैंने, माइनर मेजर और मिडिल क्या होते हैं। ये जरूर याद रखना है कि स्मोक, हिल और फायर को क्या कहते हैं, क्योंकि स्मोक, हिल और फायर की हेल्प से ही मैं आपको आगे समझाऊँगी कि माइनर मेजर मिडिल कैसे रिलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो स्मोक क्या, क्या है, मिडिल है, और हिल क्या है आपके पास, माइनर टर्म है, और फायर क्या है, मेजर टर्म है। I hope सबको समझ आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। सो स्टूडेंट स्लाइड में बात करेंगे Vyapti की। Vyapti का मतलब क्या होता है, हम प्रीवियस स्लाइड में मेजर और मिडिल टर्म के बारे में पढ़ा है। मेजर टर्म आपके पास क्या होती है, फायर, और मिडिल टर्म क्या आती है हमारे पास, स्मोक थी। इन दोनों के बीच में जो भी रिलेशनशिप होगा उससे ही हम Vyapti कहते हैं। I hope सबको समझ आ गया होगा। मतलब क्या होता है, स्मोक और फायर के बीच में, स्मोक यहाँ पे क्या है आपके पास, उसको कहते हैं मिडिल टर्म, और फायर क्या है, मेजर टर्म। इन दोनों के बीच में जो भी कोई रिलेशनशिप होगा उसे हम कहते हैं Vyapti. I hope सबको Vyapti समझ आ गया होगा कि होता क्या है। सो, Vyapti को हम दो तरीके समझेंगे, दो कोरिलेशन की हेल्प से समझेंगे, एक व्याप्य एक व्यापका। अब मैंने क्या, व्याप्य क्या कहते हैं, स्मोक को कहते हैं। स्मोक यहाँ पे क्या है, स्मोक यहाँ पे ये मिडिल टर्म और परवेडेड कहते हैं इसे, ठीक है। और व्यापका क्या होता है? इसको परवेड, फायर और मेजर टर्म कहते हैं। इन दोनों के रिलेशनशिप जहां पे भी एग्जिस्ट करता है उसे ही हम Vyapti कहते हैं। इसका मतलब क्या हो सकता है, जहां पे भी स्मोक होगा, मिडिल टर्म होगा, वहां पे फायर एग्जिस्ट करेगी, मेजर टर्म होगा ही होगा। तो I hope सबको Vyapti समझ में आ गया होगा क्या होता है। सो स्टूडेंट्स, इस स्लाइड में बात करेंगे टाइप्स ऑफ Vyapti की, ठीक है, इस, जो कि समय Vyapti है, असमय Vyapti है, ठीक है। अब जो Vyapti था वो क्या था, मिडिल और मेजर टर्म के बीच में कोई भी अगर रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है उसी को हम Vyapti कहते हैं, ठीक है। तो अब जो मैं बताने जा रही हूँ ध्यान सुनना। अब जो मिडिल टर्म है उसे हम तीन चीजों से डिनोट करते हैं, तीन चीज कहते हैं। सबसे पहले व्याप्य, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया, व्याप्य को क्या कहते हैं, मिडिल टर्म कहते हैं। पहला व्याप्य कहते हैं मिडिल टर्म को, स्मोक कहते हैं, तीसरा परवेडेड कहते हैं, और मेजर टर्म को हम फायर कहते हैं, परवेड्स कहते हैं, व्यापका कहते हैं। तो व्याप्य और व्यापिका पूछा गया क्वेश्चन में किसको कहते हैं, अब I hope बता पाएंगे। तो व्याप्य और व्यापिका मतलब मिडिल टर्म और मेजर टर्म के बीच में रिलेशनशिप जहां पे एग्जिस्ट करता है उसी को हम Vyapti कहते हैं। I hope सबको समझ आ जाएगा। और मैं आगे आने वाली स्लाइड में मैं एक ही चीज यूज करूंगी, या मैं स्मोक बोल सकती हूँ, मैं फायर बोल सकती हूँ, आप समझ जाना कि मैं मिडिल टर्म या मेजर टर्म किसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। अब बात करें समय Vyapti की। समय Vyapti का मतलब क्या होता है, जो भी मिडिल टर्म और मेजर टर्म है उनके बीच में को एग्जिस्टेंस होना, ठीक है। मतलब जहां पे मिडिल टर्म होगा वहां मेजर टर्म होगा ही होगा, और जहां पे मेजर टर्म होगा वहां मिडिल टर्म होगा ही होगा, ठीक है। तो जहां पे को एग्जिस्टेंस या म्यूचुअल परवेशन या इक्वल एक्सटेंशन या इक्विपोलेंट कॉन्कोमिटेंस, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन गिवन होता है, वहां पे हम समय Vyapti कहते हैं, ठीक है। तीन चीज और याद कर लो। सबसे पहले कोएग्जिस्टेंस जहां पूछा हो, ठीक है, दूसरा इक्वल कॉन्कोमिटेंस पूछा हो, तीसरा अनकंडीशन पूछा हो, उसे ही हम कहते हैं समय Vyapti। एग्जाम्पल की बात करते हैं, ये एग्जाम्पल आया हुआ है, बार बार पूछा जाएगा, याद कर लो। यहाँ पे जो what is knowable is nameable and what is nameable is knowable, ठीक है। नोएबल को हम कहते हैं मिडिल टर्म यहाँ पे, और आपको नेमेबल को आप कहते हैं मेजर टर्म, ठीक है। मतलब कि जिसको हम जानते हैं उसका नाम तो हमें पता ही होगा, अब अगर उसको रिवर्स कर दें तो क्या होगा, जिसका नाम पता है उसको भी हम जानते ही हैं। इसका मतलब जिसको हम मान लो जानते हैं, ए पर्सन को जानते हैं उसका नाम पता होगा ना, पक्का ही पता होगा क्योंकि हम जानते हैं। अगर हमको किसी का नाम, अगर उसको उल्टा कर दे तो किसी का नाम पता है तभी हम किसी को जानते हैं, इसका मतलब हम रिवर्स भी करते हैं ना तब भी कंडीशन ट्रू आ रही है, ठीक है। और एक और एग्जाम्पल आ सकता है स्मोक एंड फायर का। इसका मतलब जहां भी स्मोक है वहां पे फायर होगा ही होगा, ये भी यहाँ पे आएगा समय Vyapti में। और समय Vyapti बिल्कुल इसका उल्टा है, ठीक है। जहां पे कोई कोएग्जिस्टेंस नहीं होती, ठीक है, जहां पे कोई नो, यहाँ पे नो कंडीशन की बात की गई हुई है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे नॉट एनी म्यूचुअल परवेशन की बात की गई हुई है, अनइक्वल एक्सटेंशन की बात की गई है, नॉन इक्विपोलेंट कॉन्कोमिटेंस की बात की गई है, उसको ही हम कहते हैं असमय Vyapti। इसका बिल्कुल उल्टा है, ठीक है।
ठीक है, इसमें हम बात करें तीन चीजों की, नो कोएग्जिस्टेंस, इसमें कंडीशंस गिवन होती है, इसमें कंडीशंस गिवन नहीं होती, तीसरा, और तीसरा जो है नॉन इक्विपोलेंट कॉन्कोमिटेंस की बात की गई है। ठीक है, इन दोनों में डिफरेंस समझ आ गया। इस जैसे मान लो इसमें मैंने क्या बोला था कि जहां जहां भी मिडिल टर्म होगा मेजर टर्म होगा, मतलब जहां जहां भी स्मोक होगा वहां वहां क्या होगा आपके पास, फायर होगा ही होगा, है ना। बट इसमें जहां जहां स्मोक होगा वहां वहां फायर तो होगा ही होगा, बट जहां जहां फायर होगा ना वहां कभी भी स्मोक जो है, ठीक है, नहीं हो सकता। इसका मतलब रिवर्स is not true. ठीक है, यहाँ पे कोई कंडीशन, उस कंडीशन को ध्यान रखना उपाधि हो जाती, लग जाती है। जैसे मैं एग्जांपल देती हूँ, मैंने ये क्यों बोला कि जहां जहां स्मोक होगा वहां फायर होगा, बट जहां जहां फायर होगा वहां स्मोक हो, नहीं होगा, वो क्यों बोला? जैसे मान लो किचन है, है ना, उसमें गैस जलती है, है ना, तो वहां फायर है लेकिन स्मोक तो नहीं निकल रही ना, कहाँ निकल रही है? और दूसरा एग्जाम्पल क्या है, ओवन है, ठीक है, ओवन में भी आग लग रही है, स्मोक कहाँ निकल रही है ना, नहीं निकल रही ना, तो ये इसका एग्जाम्पल है कि जहां जहां फायर है वहां स्मोक नहीं है। ठीक है, I hope सबको समझ आ गया। ठीक है, सो एक और एग्जाम्पल है, तीसरा एग्जाम्पल जो कि एग का है। इसका मतलब अगर मान लो एग है, ओवल है, ठीक है, अगर मैं इसका रिवर्स कर दूं, ठीक है, अगर एग ओवल है तो हर एक ओवल एग नहीं होगा, है ना, तो इसका रिवर्स क्या हो गया, ट्रू नहीं है। एग ओवल है बट हर एक ओवल चीज एग नहीं हो सकती, तो इसी को हम कहते हैं असमय Vyapti. I hope सबको समझ आ गया होगा कि टाइप्स ऑफ Vyapti क्या होता है। सो स्टूडेंट, स्लाइड में हम बात करेंगे बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज की, the characteristics of Hetu middle term. Middle term को क्या क्या बोलते हैं हम? व्याप्य बोलते हैं, स्मोक बोलते हैं, परवेडेड बोलते हैं। मैंने प्रीवियस स्लाइड में बताया आपको, ठीक है। उसके पांच कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, मतलब क्या क्या चीज हेतु या मिडिल टर्म में होनी चाहिए कोई भी एक स्टेटमेंट में, ठीक है, उससे हम यहाँ पे पढ़ेंगे। तो पांच कैरेक्टरिस्टिक्स मेनली यहाँ बात की गई हुई है, ठीक है। सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो मैं एग्जाम्पल दिए ना, इसको याद कर लो और इस ये पक्ष धर्मता है इसको लर्न कर लो, ठीक है। ये सपक्ष तत्व याद कर लो एग्जाम्पल के साथ, जो एग्जाम्पल दिया इसको दिमाग में डाल लो और जो जो इसके जिसके अंडर एग्जाम्पल है उसको ध्यान से, ठीक है। यही क्वेश्चन उठ के आता है, इसमें कुछ लर्न करने की कोई जरूरत ही नहीं है, इसे यहाँ पे याद करना है आपको कि एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। ध्यान सुनना, पक्ष धर्मता, इसका मतलब पक्ष धर्मता क्या होता है, जो मिडिल टर्म होती है ये बोल रहा है माइनर टर्म में प्रेजेंट होना ही चाहिए। तो मैंने फर्स्ट स्लाइड में बताया था माइनर टर्म क्या थी, हिल और माउंटेन, मिडिल टर्म क्या थी, स्मोक थी, ठीक है, और मेजर टर्म क्या थी आपके पास, फायर थी। तो ये बोल रहा है जो हमारा मिडिल है, जो हेतु है, वो माइनर टर्म में प्रेजेंट हो, जहां पे भी ये बोलेगा उसे हम पक्ष धर्मता टिक लगा दें। इसका मतलब स्मोक जो है मिडिल टर्म वो हिल में मतलब माइनर टर्म में प्रेजेंट होनी चाहिए। I hope सबको समझ आ गया पक्ष धर्मता होता क्या है, ठीक है। सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चन उठ के आएगा, सिर्फ आपको उसमें लर्न करना है, ठीक है। नेक्स्ट होता है सपक्ष तत्व। सपक्ष का मतलब पॉजिटिव की बात करता है और विपक्ष का मतलब नेगेटिव की बात करता है। इसका मतलब कि मिडिल टर्म वहां वहां प्रेजेंट होगा, उस पॉजिटिव इंस्टेंस में प्रेजेंट होगा जहां जहां मेजर टर्म, इसका मतलब फायर प्रेजेंट होगा। इसका मतलब स्मोक वहां प्रेजेंट होगा जहां जहां फायर प्रेजेंट होगा, ठीक है। जैसे मान लो स्मोक किचन में प्रेजेंट है क्योंकि वहां पे फायर था, ठीक है। I hope तो आपको समझ आ गया सपक्ष तत्व क्या होता है, ठीक है। एग्जाम्पल ऐसे ही उठ के आ जाएगा, बोलेगा बताओ एग्जाम्पल, ये, ये जो स्टेटमेंट है ऐसे ही उठ के आ सकती है, ठीक है, और आपको बोलेगा बताओ क्या है, बताना। इसलिए मैंने दो दो लाइन में सबको एक्सप्लेन किया, यही दो, यही सब में दो, दो चीजें ना यही आती है पेपर में, सेम ये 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 सारी चीजें आती है पेपर में, ठीक है। थर्ड है विपक्ष तत्व। विपक्ष तत्व को नेगेटिव मतलब होता है, नेगेटिव इंस्टेंस। इसका मतलब मिडिल टर्म एब्सेंट होगा वहां हर नेगेटिव इंस्टेंस में जहां पे मेजर टर्म एब्सेंट होगा ही होगा। इसका मतलब कि स्मोक एब्सेंट होगा जहां जहां फायर एब्सेंट होगा। I hope सबको समझ आ गया होगा, ठीक है। ये तीनों तो बहुत ही ईजी थे, ठीक है। तो इसलिए मैंने मेन मेन चीजें लिखी हुई है, उसी बस यही इन्हीं चीजों को लर्न करना है और याद कर लेना, बस यही से क्वेश्चन क्या आ जाएगा। तो आपके पास फोर्थ है अबाधित। अबाधित मतलब कि जो आपका मिडिल टर्म है वो non incompatible with minor term होनी चाहिए, ये लाइन याद कर लो, उसी को अबाधित कहते हैं, ठीक है। और जो मिडिल टर्म होती है वो हमेशा मेजर टर्म के अकॉर्डिंगली होनी चाहिए, मतलब मिडिल टर्म मेजर टर्म हमेशा साथ होनी चाहिए, कोएग्जिस्टेंस होनी चाहिए। बट ये जो मिडिल टर्म है वो माइनर टर्म के साथ नॉन इनकम्पिटेंट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अगर मान लो स्मोक है वो कूलनेस ऑफ फायर को कभी भी प्रूफ नहीं करती है, ठीक है। तो इसका मतलब यही है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि इट, कोई एग्जाम क्वेश्चन देते बोलते middle term must be non incompatible with a minor term, तो आप अबाधित लगा दोगे, या कोई ये एग्जाम्पल पूछ ले उसे हम अबाधित लगा दोगे, ठीक है। लास्ट है अविरुद्ध। अविरुद्ध का मतलब क्या होता है, मिडिल टर्म कभी भी मेजर टर्म से कॉन्ट्राडिक्टरी मतलब अपोजिट नहीं होनी चाहिए। जैसे कि आप पूछ रहे हो कि sound is eternal because it is caused, ये sound is eternal because it is caused, अगर साउंड की बात हो रही है तो यहाँ पे ऑडियो या ऑडियो साउंड क्या सुनते हैं ना हम लोग, ऑडियो की बात हो जानी चाहिए थी या किसी चीज की बात हो जानी चाहिए थी ना, लेकिन ये कॉस्ट की बात, मतलब ये जो स्टेटमेंट है साउंड is eternal, ये कॉस्ट से एकदम कंट्राडिक्टरी अपोजिट आ रहा है, तो इसीलिए मिडिल टर्म यहाँ पे आपके पास मेजर टर्म से कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं करना चाहिए, तभी अविरुद्ध हम बोलेंगे। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, कॉन्ट्राडिक्टरी हो रहा है, ठीक है, तो इसलिए अविरुद्ध आ गया, ठीक है। I hope सबको समझ आ गया होगा फाइव कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हेतु।
सो स्टूडेंट स्लाइड में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है Hetvabhasa. बहुत क्वेश्चन पूछता है, यूजीसी का फेवरेट टॉपिक है ये। Hetvabhasa मतलब हेतु दिख रहा है आपको, इसका मतलब हेतु का होने का आभास हो रहा है कि रिलेशनशिप एग्जिस्ट कर रहा है हेतु मिडिल टर्म के बीच में, मतलब मिडिल टर्म या मेजर टर्म के बीच में, बट एक्चुअल में रिलेशनशिप नहीं है। मतलब जहाँ जहाँ स्मोक है हिल पे वहाँ वहाँ फायर है, हमें लग रहा है, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं है। तो जब भी एक्चुअल में ऐसा आभास होता है हमें हेतु का, उसे ही हम कहते हैं फॉलिसी ऑफ इन्फ्रेंसेस। ठीक है, इसका मतलब पहला ये था। दूसरा इसका मतलब जो भी हमने पाँच कैरेक्टरिस्टिक्स एक हेतु या मिडिल टर्म में होनी चाहिए वो प्रीवियस स्लाइड में पढ़े हैं, अगर वो कैरेक्टरिस्टिक्स हेतु या मिडिल टर्म में नहीं होते तो हमारे पास पाँच तरह की पॉलिसीज हो जाती हैं, उसे हम कहते हैं, ठीक है, सभ्य विचारा, असिद्ध, सत प्रतिशत, विरुद्ध एंड बधित। ठीक है, समझ आया? वहाँ पे हेतुभ्यास हो जाता है, हेतुभास हो जाता है। I think आपको समझ आ गया होगा कि पॉलिसी ऑफ इन्फ्रेंस हेतुभ्यास कब होता है। ये जो स्लाइड है इसको पूरा अच्छे ढंग से बढ़िया से पढ़ना है, ठीक है, एकदम लर्न करें, स्कैन कर लो इसको। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं सभ्य विचार इसको हम कहते हैं अनेकांतिका, याद रख लो इसको क्या कहते हैं, अनेकांतिका भी कहते हैं, और पॉलिसी ऑफ इरेगुलर मिडल और डेविएशन भी कहते हैं। ये एकदम स्कैन कर लो स्लाइड को, ये वन टू और थ्री, ठीक है, इन तीनों को कहते हैं। नेक्स्ट असिद्ध को हम क्या कहते हैं, सध्य क्षमा, ठीक है, अनप्रूव्ड मिडल। ये सब मैं पीछे स्लाइड में समझाने वाली हूँ, बहुत ध्यान से इसी को समझिए बस, ठीक है। ठीक है, थर्ड क्या है, सत प्रतिपक्ष, इसको हम कहते हैं प्रकरण क्षमा, ठीक है। दूसरा inferential contradictory middle, it's very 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 important. तीसरा एंटीथीसिस भी कहते हैं। ओके, समझ आई। चौथा क्या है, विरुद्ध, कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल कहते हैं विरुद्ध को, ठीक है। पांचवा क्या है, बधित, इसको नॉन इन्फ्रेंशियल कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल कहते हैं। इसको क्या कहते थे, इन्फ्रेंशियल कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल, इसे क्या कहते हैं, non inferential contradictory middle. I hope सबको समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं, इसको पूरा अच्छे से डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड से। तो स्टूडेंट स्लाइड में बात करेंगे पॉलिसी ऑफ इन्फ्रेंसेस के टाइप्स की, Hetvabhasa. I think आपको समझ आ गया Hetvabhasa होता क्या है। सबसे पहला सभ्य विचार, जहाँ पे सब विचार आएगा वहाँ पे आप याद कर लेना ये तीनों लाइंस, ये उठ के आ जाती है क्वेश्चन में, आपको लर्न करनी पड़ेगी। जहाँ पे भी inconsistent reasoning, contradictory argument given हो, या इरेगुलर मिडल या डेविएशन गिवन हो, या जब middle term not uniformly concomitants with major term होता है, आपको सब विचार है वो टिक कर देना है, ठीक है। इसका मतलब ये है जब भी आपके पास, हम क्या बोलते हैं, जहाँ जहाँ मिडिल टर्म होगी, जहाँ स्मोक होगा वहाँ फायर होगी, मेजर टर्म होगी। बट यहाँ पे बोल रहा है नहीं, जहाँ जहाँ मेजर टर्म नहीं होगी वहाँ वहाँ मिडिल टर्म भी नहीं होगी, मतलब कि जहाँ स्मोक नहीं है तो वहाँ फायर भी नहीं होगा। इसका मतलब ये उस रूल को ब्रेक कर रहा है जो पहले बोली गई है कि जहाँ जहाँ मिडिल टर्म होगी वहाँ मेजर टर्म होगी, ठीक है। तो ये रूल को ब्रेक कर रहा है, इसलिए इसको इरेगुलर मिडिल किया है, बोला गया है। दूसरी बात ये है, अब जो मिडिल टर्म की है ना उसकी रॉन्ग पोजिशनिंग हुई है, वो सही तरीके से नहीं लिखा गया है या नहीं पोजिशन किया गया है, इस वजह से उसकी जो कंक्लूजन है वो डिफरेंट डिफरेंट आ रही है, तो इसलिए ये इरेगुलर मिडिल और डेविएशन यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल है, जैसे मान लो ऑल बर्ड्स आर रेशनल, यहाँ पे उसने बात की है ऑल बर्ड्स की, ठीक है, रेशनल। अब इसने बात सेकंड में बात कर ली क्रो इज अ बर्ड, अब बोल रहा है कि जो ये बर्ड है वो रेशनल है, ये तो कोई बात ही नहीं बनी ना, ये कंक्लूजन ही एकदम डिफरेंट हो गया। इसकी, इसका मतलब कि जो ये प्रीमाइसेस जो थे इसकी पोजिशनिंग ही गलत हुई है, है ना, जिससे कि इसके जो कंक्लूजन है वो गलत आ रहा है। तो यही कहने का मतलब है। ये तीन तरीके का होते हैं, ठीक है। पहला होता है साधारण, असाधारण और अनुपसंहारी। ये एग्जाम्पल दिमाग में फीड कर लो, यही रट्टा मार लो और इसी से एग्जाम्पल दे देगा आपको, टिक मार देना है, ठीक है। मैं जो तो बोलूँगी चीजें उसको ध्यान से सुनना। सबसे पहले जो चीज आती है वो आता है साधारण। साधारण में मिडिल टर्म जो है वाइड होती है। क्या होती है मिडिल टर्म? वाइड होती है, ठीक है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव इंस्टेंसेस में प्रेजेंट होती है मिडिल टर्म यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे असाधारण में क्या था, मिडिल टर्म क्या होती है, नैरो होती है। और मिडिल टर्म किससे रिलेट करती है, सिर्फ माइनर टर्म से, याद रख लो इस चीज को, ठीक है। और ये किसी भी पॉजिटिव और नेगेटिव इंस्टेंस में प्रेजेंट नहीं होती। पॉजिटिव और नेगेटिव इंस्टेंस का मतलब हम प्रीवियस लाइन में पढ़ा है, सपक्ष तक और विपक्ष तक, ठीक है। तो साधारण में क्या था, hill has a fire because it is knowable. Knowable यहाँ पे क्या है, ये हमारा क्या है, मिडिल टर्म है। मिडिल टर्म वाइड क्यों है, क्योंकि हिल हैज अ फायर, हाँ इसके बारे में हमको नॉलेज हो सकती है, तो इसीलिए यहाँ पे ये चीज नोएबल मिडिल टर्म वाइडर माना गया है, ठीक है। इसमें अब क्या है, sound is eternal because it's audible. अब साउंड को, जो हमारे पास ये साउंड है ना, जो हमारे पास ये साउंड है, है ना, इसको हम अपने ऑडिबल से रिलेट कर सकते हैं, है ना। साउंड जो है एटर्नल है क्योंकि ये ऑडिबल है, उससे रिलेट करते हैं, ठीक है। ये क्या है, साउंड हमारे पास माइनर टर्म है, ये क्या है हमारे पास मेजर टर्म है, ये आपके पास मिडिल टर्म है। तो ये क्या बोल रहा है कि मिडिल टर्म से रिलेट करता है आपका मिडिल, मिडिल टर्म से रिलेट करता है आपका माइनर टर्म, ठीक है। तो मिडिल टर्म ये था, माइनर टर्म ये था, तो साउंड किससे रिलेट कर रहा है आपका मिडिल टर्म, तो इसीलिए यहाँ पे मिडिल टर्म नैरो है, ठीक है। और है अनूप संभरी। अनूप संभरी में आपका जो मिडिल टर्म है वो नॉन एक्सक्लूसिव, याद कर लो। नॉन एक्सक्लूसिव का मतलब ये होता है मिडिल टर्म किसी चीज को भी रिस्ट्रिक्ट नहीं करता, सबके साथ बन के चलता है, सबके साथ जुड़ के चलता है। और यहाँ पे जो माइनर टर्म है जो जिसको हिल कहते हैं वो ऑल इंक्लूसिव है, मतलब वो सबके साथ बन के नहीं चलता, वो रिस्ट्रिक्टेड रहता है, ठीक है। जैसे मान लो all things are non eternal because they are knowable, ठीक है। इस नॉन एटर्नल नोएबल का क्या है यहाँ पे, नोएबल क्या है यहाँ पे? नोएबल हमारे पास मिडिल टर्म है, ठीक है। तो ये नोएबल टर्म ही आपको बोल रहा है कि आपका जो मिडिल टर्म है नॉन एक्सक्लूसिव है, मतलब सबके साथ बना के चलता है। तो ये जो मैंने तीनों तीनों पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखे हुए ना, इसको आप एकदम दिमाग में फीड कर लो। इन तीनों में पॉइंट में से कुछ भी अगर आ जाता है तो आपको टिक कर देना है, ठीक है। आई होप सबको सभी विचार समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं विरुद्ध की। अब विरुद्ध का मतलब जो हमारा मिडिल टर्म है ना वो कॉन्ट्रडिक्टरी है, एकदम अपोजिट जाता है। जैसे कि मतलब मिडिल टर्म जो है मेजर टर्म से आपके पास अपोजिट हो जाता है, कॉन्ट्रडिक्ट करता है, ठीक है। जैसे मान लो the air is heavy because it is empty, तो एयर इज हैवी है बिकॉज इज एम्प्टी, ये स्टेटमेंट एम्प्टी और ये ये तो कोई मैच ही नहीं हो रहा है इसका, है ना। जैसे पहला एग्जाम्पल ये था, याद कर लो, इसी में एग्जाम्पल आता है। बी में sound is eternal because is produced, तो साउंड का हमेशा ऑडिबिलिटी से रिलेशन होता है, प्रोड्यूस से तो रिलेशन होता है। इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है इससे कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है, है ना। तो इसलिए कहा गया विरुद्ध, कॉन्ट्रडिक्टरी मिडिल। आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो स्टूडेंट इसमें हम बात करेंगे थर्ड फैलेसीज की, ठीक है, जिसका नाम है आसिद्ध और सद्यक्षमा भी कहते हैं, ठीक है। सो, इसका मतलब होता है जहां पे भी आपको लिखा हुआ अनप्रूव्ड मिडिल, वहां पे आपको आश, जो असिद्ध और सद्य क्षमा है उसे आपको टिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे जो आपके पास मिडिल टर्म होता है और जो माइनर टर्म होता है वो कभी भी एक दूसरे को रिलेशनशिप प्रूफ नहीं कर पाता, ध्यान रखना। और एग्जाम्पल जो है इसको तो ध्यान रख लो, shadow are liquid because it has speed, it's very important, ठीक है। अनप्रूव्ड मिडल है, शेडो और स्पीड का कुछ लेना देना है ही नहीं, इसलिए बोल रहे हैं ये मिडल अनप्रूव्ड है, प्रूव ही नहीं कर पा रहा। ये जो एग्जाम्पल है इसको लर्न कर लो असिद्ध में, ठीक है। इसके तीन टाइप की असिद्ध पॉलिसीज होती है। पहला होता है आश्चर्य सिद्ध, स्वरूप सिद्ध एंड Vyapti सिद्ध। आश्चर्य सिद्ध का मतलब होता है जो जहां पे माइनर टर्म जो है, मतलब जो माइनर टर्म क्या पढ़ा था हिल पीछे, वही हमारे पास फॉल्स हो जाती है, ठीक है। कैसे? जैसे मान लो ये gold mountain is the fierce because it is smoke, इसका जो गोल्ड माउंटेन है, माउंटेन कहीं गोल्ड होता है सुना है, तो यही यहाँ पे फॉल्स हो जाता है चीजें, यही माइनर टर्म जो है यहीं पे फॉल्स हो गई गोल्ड माउंटेन, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ आश्चर्य सिद्ध आ गया। Sky flower is fragrant because it is lotus, where whichever is lotus is fragrant. अब बताओ स्काई फ्लावर नाम की कोई चीज होती है? होती है? नहीं होती ना। तो यहाँ पे जो आपके पास माइनर टर्म है वो वो पहले ही आपके पास क्या हो गया है, फॉल्स हो गया। जो गोल्ड माउंटेन हो गया, स्काई, ये नाम कुछ होते हैं कुछ नहीं होते। तो आपका माइनर टर्म जो है वो पहले ही फॉल्स हो गया, तो इसका मतलब ये क्या है, आश्चर्य सिद्ध है। आई थिंक आपको समझ आ गया आश्चर्य सिद्ध क्या होता है। अब आता है स्वरूप सिद्ध। स्वरूप सिद्ध में मतलब क्या होता है, जो मिडिल टर्म है वो माइनर टर्म को बिल्कुल मैच नहीं करता। मिडिल टर्म तो यहाँ पर रियल है, सही है, बट ये माइनर टर्म से मैच कर ही नहीं रहा है। मतलब स्वरूप मतलब क्या, मिडिल टर्म स्वरूप ही नहीं कर पा रहा।
माइनर टर्म के, ठीक है। मिडिल टर्म रियल है बट माइनर टर्म से मैच नहीं कर, जैसे कि word is quality because it can be seen from the eyes. अब ये मुझे बताओ, ये था वर्ल्ड इज क्वालिटी, ये था आपके पास क्या, माइनर टर्म, और ये आपके पास क्या था, it can be seen from eyes, ये आपके पास क्या था, ये आपके पास क्या था, मिडिल टर्म था, ठीक है। ये आपके वर्ल्ड क्या था आपके पास, माइनर, ये आपके पास मिडिल। अब ये बताओ वर्ल्ड, वर्ल्ड का आई से क्या रिलेशन है, कोई रिलेशन है? तो मिडिल टर्म जो है आपके पास वो रियल है आई से, बट आपका जो है वो आपके माइनर टर्म से मैच नहीं करता, तो उसी को हम कहते हैं स्वरूप सिद्ध। अब बताए Vyapti सिद्ध। Vyapti सिद्ध कब होता है? जब आपका Vyapti, हमने पढ़ा क्या पढ़ा था, relationship between middle term and major term. जब आपका middle term major term, major term में कोई रिलेशनशिप एग्जिस्ट नहीं करता तो उससे ही हम कहते हैं Vyapti सिद्ध। और Vyapti क्या था, इसमें रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, मिडिल टर्म कभी भी माइनर टर्म को प्रूफ नहीं करता। अगर आपने फर्स्ट स्लाइड में देखा होगा तो मैंने एक स्टेटमेंट दी थी, ठीक है। क्या स्टेटमेंट थी कि देयर मस्ट बी स्मोक, कहाँ पे, हिल पे, because it is, because there must be a fire, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या आना चाहिए था माइनर टर्म में, यहाँ पे स्मोक आना चाहिए था, यहाँ पे हिल आना चाहिए था। तो इसीलिए कह रहा है कि ये माइनर टर्म को प्रूफ ही नहीं कर रहा मिडिल टर्म, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये उल्टी चीज लिख दी गई हुई है। I hope सबको समझ आ गया होगा कि Vyapti सिद्ध क्या होता है और Vyapti क्या होता है, उन दोनों के बीच में डिफरेंस समझ आ गया होगा। तो ये था असिद्ध के बारे में। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो स्लाइड में हम बात करेंगे सत प्रतिपक्ष, प्रकांक्षमा and inferential contradictory middle and antithesis. इसका हम सत प्रतिपक्ष की बात करेंगे, जिसे कि हम कहते हैं, ठीक है, प्रकर्षमा, ठीक है, इन्फ्रेंशियल कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल और एंटीथीसिस। ये नाम याद कर लो, ये जो नाम है ये याद कर लो, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, जो एक स्टेटमेंट में जो मिडिल टर्म होता है वो दूसरी जो मिडिल टर्म है ना उससे कॉन्ट्रडिक्ट करता है। सबसे पहला क्लू ये इसमें ये है कि आपके पास दो स्टेटमेंट गिवन होंगी, पहली बात, ठीक है। देखो साउंड इज एटर्नल, ठीक है, sound is not eternal because it is audible because it is produced, ठीक है। सबसे पहला जो आपके पास ये दोनों मिडिल टर्म है ये आपस में क्या कर रही है, कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। यही कहने का मतलब है, ठीक है, सत प्रतिपक्ष का, ठीक है। एक मिडिल टर्म दूसरे मिडिल टर्म से कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। जहाँ पे भी दो स्टेटमेंट ऐसे गिवन होंगी और ये दोनों मिडिल टर्म कॉन्ट्रडिक्ट कर रही होंगी, वहाँ पे आपके पास सत प्रतिपक्ष पॉलिसी हो जाएगी। इसमें क्या था, sound is eternal, sound is not eternal, ये एग्जाम्पल था। It is audible because and because it is produced. I think आपको समझ आ गया होगा कि सत प्रतिपक्ष होता क्या है। अब हम बात करते हैं बाधित की। इसमें था क्या था, इन्फ्रेंशियल कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल, इसमें था नॉन इन्फ्रेंशियल कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल, मतलब मिडिल कॉन्ट्राडिक्टरी कर रहा है बट बिना किसी इन्फ्रेंसेस या अनुमान स्ट्रॉन्ग अनुमाना या प्रमाणा के, ठीक है। इसके बाद इसका मतलब अगर यहाँ पे कहीं पूछ लेते क्वेश्चन में कि अपोज टू स्ट्रॉन्ग प्रमाणा कौन करता है, उसी को हम कहते हैं बाधित। या कॉन्ट्रडिक्टर टू सेल्फ परसेप्शन कौन कहता है, उसे हम कहते हैं बाधित। एग्जाम्पल क्या है, fire is cold because it is substances. अब फायर जो है आपके पास माइनर टर्म है, ये मेजर है, ये मिडिल है, ठीक है, सबसे इसका जो फायर है वो कभी कोल्ड हो सकता है क्या? कभी कोल्ड हो सकता है? नहीं हो सकता ना। तो यहाँ पे कोई इन्फ्रेंस लगाना ही नहीं हमें, हमें देखते ही पता लग जा रहा है कि ये हमारे पास बाधित है, ठीक है। यहाँ पे नॉन इन्फ्रेंशियली कॉन्ट्राडिक्टरी मिडिल जा रहा है, ठीक है, इससे कोई कनेक्शन ही नहीं है इसका, ठीक है। अब sugar is sour because it is produce acidity. अब मुझे ये बताओ शुगर कहीं सॉर होता है? तो ये पहले ही पता लग जा रहा है बिना इन्फ्रेंस लगाए कि मिडिल कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है, इससे आगे ही पता लग जा रहा है, तो इसी को हम कहते हैं बाधित। I hope सबको Hetu Hetvabhasa और फॉलिसी ऑफ इन्फ्रेंस समझ आ गया होगा, और जो भी मैंने आगे लेक्चर्स में पूरे पढ़ाया है उसको समझ आया होगा। अब नेक्स्ट लेक्चर में एमसीक्यूज करेंगे क्योंकि टॉपिक आज कवर हो चुका है बहुत अच्छे से। प्रीवियस ईयर में जितनी भी एमसीक्यूज आए हैं जैसे आपका जो तैयारी वो स्ट्रांग हो जाए। सो, आपको अगर कोई भी क्वेरीज हो या कोई क्वेश्चन पूछना कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आज इंडोलॉजी की सीरीज यहीं पे खत्म होती है और एमसीक्यूज की सीरीज आएँगी इस लेक्चर वीडियो के बाद ही, ठीक है। तो I hope so आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। आप Everstudy Classes को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और कोई क्वेरीज होती हैं या कोई भी आपके पास कोई भी आपको लेनी है चीजें लर्न करने के लिए मटेरियल्स प्रोवाइड किए जाएँगे, वो अगर आपको कांटेक्ट करना है तो आप इस, इस नंबर पे, इस ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करके मांग सकते हैं, ठीक। Thank you very much.